देखो यार, आई थिंक आप में से बहुत सारे लोगों ने या सब लोगों ने नो कॉन्टैक्ट रूल के बारे में ज़रूर सुना होगा कि नो कॉन्टैक्ट होता है, नो कॉन्टैक्ट रूल फॉलो करो, इससे बेटर होता है, ये एक डार्क साइकोलॉजी की तरह यूज कर सकते हैं। बट क्यों, क्या हमें नो कॉन्टैक्ट रूल की ज़रूरत है? और नो कॉन्टैक्ट रूल में हमें करना क्या होता है और इस रूल की ज़रूरत क्यों पड़ती है? ऐसा कौन सा सिचुएशन हम अपने relationship में क्रिएट कर देते हैं जहां पर यह रूल लगाना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, अदरवाइज हम अपने relationship को नॉर्मल स्ट्रक्चर में नहीं ला सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ एक बार विजिट कीजिए। अगर आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया, आईडी आपको दिख रही है, इस आईडी पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। एंड अगर आपको मेरे से वन टू वन बात करनी है तो WhatsApp नंबर दिख रहा है, इस पे जाके आप मैसेज कर सकते हैं, अपना स्लॉट बुक कर सकते हैं। It's paid, it's not free. Instagram पे मैं डेली लाइव आता हूं, तो आप मेरे से वहां से कनेक्ट हो सकते हैं, फ्री में बात कर सकते हैं, आपके जो भी क्वेश्चन है मेरे साथ रख सकते हो। बट पर्सनली बात करनी है तो आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो। देखो होता क्या है ना, बेसिकली बेसिकली ये होता है कि जब आप किसी relationship में जाते हो, सामने वाला इंसान, आप शुरू शुरू में relationship में सबको मज़ा आ रहा होता है, बढ़िया चलती है ना, सबकी relationship में वाव वाला फेज होता है, क्योंकि relationship की पांच स्टेजेज होती हैं। पहला स्टेज क्या होता है, वाव, मज़ा आ रहा है, आपको भी मज़ा आ रहा है, सामने वाले को भी मज़ा आ रहा है। कई बार सामने वाला इंसान बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा रहा होता है, कई बार आप एफर्ट लगा रहे होते हो, बट थोड़े टाइम के बाद सिचुएशंस चेंज होती हैं, जहां पर एक इंसान एफर्ट लगाना कम कर देता है और दूसरा इंसान एफर्ट लगाते रहता है, लगाते रहता है, कोशिश करता है, हर एक चीज़ करने लगता है, क्योंकि यहां पर अटैचमेंट की बात आ जाती है। थोड़े टाइम के बाद आप अटैच्ड हो जाते हो। थोड़े टाइम में जब आप अटैच्ड होते हो ना, तो एक इंसान जिसके अंदर थोड़ी सी इमोशनल कंट्रोल है या फिर उसका ऐसा नेचर है जहां पर वो एक relationship में अपनी वैल्यू क्रिएट करना चाहता है और relationship पे पूरा कब्जा करना चाहता है कि होगा जो भी चीज़ें वो मेरे हिसाब से होगा। ये लड़का भी हो सकता है, ये लड़की भी हो सकती है। तो एक पर्सन पूरी तरह से चीज़ों को, सिचुएशंस को पूरा कंट्रोल करना चाहता है और दूसरा पर्सन उसके अकॉर्डिंग धीरे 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 चीज़ें एक्सेप्ट करने लगता है। एंड थोड़े टाइम के बाद सिचुएशन इस तरह से हो जाता है कि एक इंसान जो कब्जा कर रहा था वो इतना पावरफुल हो गया है कि दूसरा इंसान अब रो रहा है केयर के लिए, वैल्यू के लिए, टाइम के लिए, इग्नोरेंस की वजह से सामने वाले इंसान की कोई वैल्यू नहीं है, सामने वाले इंसान गाली डांट हर एक तरह से मतलब अपने आप को बंधा हुआ और कंट्रोल सिचुएशन में पाता है कि यार अब मैं क्या करूं। मैं ऐसे सिचुएशन में हूं जहां पर एक इंसान मेरे पीछे भाग रहा था, आज वही इंसान ऐसे सिचुएशन में आ चुका है कि मैं उसके पीछे भागने पे परेशान हूं, मैं मर रही हूं, मैं रो रही हूं, मैं गा रही हूं, मैं अपना हाथ काट रही हूं, सामने वाले इंसान को फर्क ही नहीं पड़ रहा है। अभी ऐसे ऐसे केसेस मेरे पास आते हैं, वन टू वन सेशंस में हम बात करते हैं। मैं नाम तो नहीं लेना चाहता हूं किसी का भी और शायद मैं उतना नाम याद भी नहीं रखता हूं, चीज़ें जो है वो, अ, अलग सेटिंग में, बट उसमें से इंसिडेंट्स ऐसे होते हैं ना कि सामने वाला इंसान मेरे को गालियाँ दे रहा है, जब दूर है गुस्से में गालियाँ देता है, सामने आता है तो थप्पड़ भी चलाता है, उसके बाद भी हम उस इंसान से नहीं निकल पा रहे। ऐसे सिचुएशन में करें तो क्या करें?
तो ऐसे सिचुएशन में काम आता है आपका नो कॉन्टैक्ट रूल। अब ये होता क्या है बेसिकली ब्रीफ में बता देते हैं कि नो कॉन्टैक्ट रूल एक ऐसा टाइम पीरियड है जहां पर जिस सिचुएशन में आप 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन ऐसा सिचुएशन क्रिएट कर देते हो जो सामने वाले इंसान को जो कंफर्ट मिल रहा था ना आपसे, वो कंफर्ट देना बंद कर देते हो कि सामने वाले इंसान को जिस भी तरह से वो आपको मैनिपुलेट कर रहा था ना, वो इसीलिए कर रहा था क्योंकि आप उसकी बातें सुन रहे थे, तो वो चीज़ें करना ही सामने वाले इंसान से छीन लेना है, तो उसके हाथ से पावर छीन लेनी है। और जब किसी से पावर छीनता है तो फिर वो रिक्वेस्ट वाले भाव में आते हैं। तो ये सिचुएशंस हमें क्रिएट करना पड़ता है अगर हम चाहते हैं कि एक इंसान हमारे relationship में हमारे खोई हुई वैल्यू हमें वापस करे। ओके, तो हमको करना क्या होता है बेसिकली नो कॉन्टैक्ट रूल में, आइए बात करते हैं। तो देखो नो कॉन्टैक्ट रूल में ना आपको सबसे पहली चीज जो करनी होती है वो करना है आपको नो कम्युनिकेशन, यानी आपके सामने वाले इंसान से कम्युनिकेट करने के जितने भी तरीके हैं, चाहे आप social media पे कम्युनिकेट करते हो, कॉल्स हो, WhatsApp हो, कोई भी social media हो, या फिर आप, अ, सामने से मिलते हो, तो इन सारी चीज़ों से जहां से भी आप सामने वाले इंसान से कम्युनिकेट करते हो, भीखे मांग रहे थे ना अभी तक कि प्लीज़ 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 माफ़ कर दो, वो सारे कम्युनिकेशन के ज़रिए ख़त्म कर देने या फिर अपनी तरफ से वहाँ पे अप्रोच दिखाना बंद कर देना है। क्योंकि हर टाइम पर ये चीज़ ऐसे ही होता है कि सामने वाला इंसान कुछ चीज़ें गलतियाँ करता है, लड़ाई झगड़े करता है, वैल्यू नहीं करता है, फिर भी आप जा करके झुक रहे थे। तो इस बार क्या करना है, अपने आप को रोकना है कि no, I am not going to anywhere for ten days. सामने वाले इंसान को आना होगा तो आएगा, जाना होगा जाएगा। थोड़ा सा खुद पे कंट्रोल लाना पड़ता है कि नो, हो गया, बहुत हो गया, बहुत गिर लिया, बहुत गिड़गिड़ा लिया, बहुत रो लिया, अब नहीं, अब नहीं हो सकता है, I am not going to accept it. तो आपको कम्युनिकेशन के जितने भी तरीके हो सकते हैं वो सारे तरीके कट करने हैं, जिससे सामने वाले इंसान की लाइफ में पूरा एक, कहते हैं ना, पूरा स्पेस क्रिएट हो जाए, उसके मतलब एक ब्लैंक सा हो जाए, उसको समझ ही ना आए कि क्या हो रहा है। क्योंकि जो इंसान एक दिन से अगले दिन आकर के मेरी मिन्नतें करती थी वो अचानक से रुक जाए, हालत तो खराब हो जाएगी। क्योंकि कोई भी इंसान ये चीज़ें तभी कर पाता है जब आप उसको ऐसा बिहेवियर शो करते हो। अगर आप उसको ऐसा बिहेवियर शो कर दो कि यू डोंट केयर, हालत खराब हो जाती है सामने वाले इंसान की। तो सबसे पहली चीज़ नो कम्युनिकेशन में या फिर आपके नो कॉन्टैक्ट रूल में क्या करना है, नो कम्युनिकेशन। दूसरी चीज़ जो आपको नो कॉन्टैक्ट रूल में करना है वो है फोकस ऑन सेल्फ हीलिंग। खुद को हील करने पे फोकस करना है। ये जो टाइम पीरियड आपको सामने वाले इंसान से कट करके मिल रहा है ना, ये आपका बहुत स्पेशल टाइम है। इस टाइम में खुद पे काम करना है, खुद को हील करना है, खुद के साथ जुड़ना है। जो आप अभी इतने टाइम से इतना एंशियस थे कि सामने वाले इंसान के पीछे भाग रहे थे, उसकी एक एक चीज़ें केयर कर रहे थे, वो बात कर रहा है नहीं कर रहा है, वो एक्सेप्ट करेगा नहीं करेगा, वो मेरी रिस्पेक्ट करेगा नहीं, इन सारी चीज़ों से कट करके आपको अपनी तरफ आना है। वो चीज़ें करनी स्टार्ट करनी है जो आपको खुशी देती है। आपकी फैमिली, आपकी फ्रेंड्स, जो आपकी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी थी, उनको थोड़ा सा टाइम देना है, थोड़ा सा वक्त देना है। ये चीज़ें आपकी हेल्प करेंगी खुद को हील करने में।
खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट को समझने में, खुद को एक वैल्यूएबल इंसान समझने में, आपके माइंड में आपकी वैल्यू क्रिएट करने में, आपका काम, आपको जो करना पसंद है वो करना स्टार्ट करें, जिनसे मिलना पसंद है, बातें करना पसंद है, वो करना स्टार्ट करें। तो बहुत इंपॉर्टेंट है सेल्फ हीलिंग। तो ये नो कॉन्टैक्ट के टाइम पे करना है, ना कि जस्ट हमें केवल सामने वाले इंसान को दिखाना है। बहुत सारे लोग लोगों को दिखाने के लिए कि कर रहे हैं कि मैं खुश हूँ। No, start working towards your happiness, not just show someone else कि मैं उसके लिए कर रही हूँ, बाकी चौबीस घंटे जाकर के उसके व्हाट्सएप मैसेज, इंस्टा स्टोरी ये सब चेक करना है। No, work on yourself, work on your growth. No contact rule का तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है गेन क्लैरिटी एंड पर्सपेक्टिव। कि जब आप सामने वाले इंसान से कट होते हो ना पूरी तरह से, तो आप जब थोड़ा सा खुद को टाइम देते हो तो ये आपको टाइम आपको क्लैरिटी देता है कि कहाँ कहाँ रिश्ते में आप क्या क्या गलतियाँ कर रहे थे, किन गलतियों की वजह से आज आपकी सिचुएशन ये है, कौन सी गलतियाँ हैं जो आपको आगे नहीं दोहरानी है। ये सारी चीज़ों के बारे में आपको समझ में आने लगता है, आपको एक पर्सपेक्टिव मिलता है। आप थोड़ा सा खुद से, जो खुद के इमोशंस में डूबे पड़े थे ना, उन इमोशन से बाहर निकलते हो और थोड़ा सा बैक आकर के खुद को देखते हो कि यार क्या हो रहा है, क्या हो रहा है मेरी लाइफ में, क्या चल रहा है, ये इंसान ऐसा कैसे कर सकता है, इसको मैं ऐसे वैल्यू कैसे दे सकती हूँ। मतलब आप खुद को थोड़ा सा बैक लेकर के अपने relationship को अपने सामने देखते हो और वहाँ पर आप चीज़ों को बेटर तरीके से समझ सकते हो। तो आपको पर्सपेक्टिव और क्लैरिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप नो कॉन्टैक्ट में जाएं। नो कॉन्टैक्ट रूल का चौथा इंपॉर्टेंट पार्ट है ब्रेक द पैटर्न। जो आपका एक पूरा बिहेवियर का पैटर्न हो गया था ना, ब्रेक द पैटर्न। इसीलिए पंद्रह बीस दिन कट कट हो जाते हो आप, ब्रेक कर देते हो पैटर्न को कि आप सामने वाले इंसान से हर दिन बात कर रहे हो, सामने वाले इंसान के लिए गिड़गिड़ा रहे हो, रो रहे हो, चीज़ें कर रहे हो, उन चीज़ों से आप ब्रेक ले लेते हो। आप जो सामने वाले इंसान पे हर एक चीज़ के लिए डिपेंडेंट थे, अटैच्ड थे, उनसे बाहर निकलते हो। आप खुद की इंडिपेंडेंस पे आपको काम करना है, खुद की हैप्पीनेस पे काम करना है। जो आपका पूरा एक पैटर्न था उससे अलग निकल करके आपको खुद की खुशी के लिए कुछ काम करना है। तो यह आपका पैटर्न ब्रेक करता है, जो आपकी ज़िंदगी में क्लैरिटी और ज़िंदगी में खुशियाँ ऐड करता है। एंड नो कॉन्टैक्ट रूल की पांचवी इंपॉर्टेंट पार्ट है set your boundaries. It helps to set your boundaries कि जब आप सामने वाले इंसान से कट आउट हो जाते हो ना, फिर सामने वाले इंसान के अंदर भी वो क्रेविंग आती है कि यार ये इंसान मेरे से हाथ से कैसे निकल गया, ये इंसान मेरे से दूर कैसे चला गया। फिर वो कोशिश करते हैं, वो एफर्ट लगाते हैं, वो चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में आए, आपसे बात करें, आपसे कनेक्ट हों। उस तरह की जब क्रेविंग उनके अंदर आती है वो आपको कॉल करते हैं। दस कॉल बीस कॉल जब वो आपको कर देते हैं, उसके बाद आपके पास ऑप्शन होता है टू सेट योर बाउंड्रीज कि मैं दोबारा बात तब करना स्टार्ट करूंगी जब तुम ऐसे करोगे, अच्छे से केयर करोगे, ये वैल्यू करोगे। तो आप अपनी एक बाउंड्री सेट कर सकते हो उस टाइम पर। तो ये नो कॉन्टैक्ट आपको एक ऐसे स्टेज में खड़ा करता है ना जहां आप अपनी चॉइसें ले सकते हो, अपनी बाउंड्री सेट कर सकते हो। तो it's so much important to understand कि no contact is too much important thing. But ज़रूरी नहीं है कि नो कॉन्टैक्ट यार हर टाइम पर आपके लिए काम करेगा।
क्यों ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि यार नो कॉन्टैक्ट उस इंसान पर वर्क करेगा जो इंसान कहीं ना कहीं आपसे प्यार में तो है, बट वो कंट्रोलिंग बिहेवियर में आ चुका है, आपको कंट्रोल कर रहा है। लेकिन अगर किसी इंसान का सच में दिल ही भर गया है आपसे, वो आपसे आपका होना ही नहीं चाहता, आपसे दूर ही जाना चाहता है, फिर जब आप उनसे दूर चले जाओगे ना तो वो उनको एक क्लैरिटी उनको भी दे देगा कि उन्हें अब स्पेस की ज़रूरत है, वो स्पेस देंगे आपको, निकल जाएंगे ज़िंदगी से। तो ऐसे लोगों को ज़िंदगी से निकल जाने भी देना चाहिए। तो नो कॉन्टैक्ट बहुत हेल्पफुल है। अगर वो आपके होंगे तो आ जाएंगे, आपके नहीं होंगे तो निकल जाएंगे, दोनों में आपका फ़ायदा है। तो आई होप ये वीडियो तुम्हें समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार इस चैनल पे आए तो please visit the channel, if you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड आने वाली वीडियोज का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिए। Instagram पे फॉलो कर लो यार, यहाँ मैं डेली लाइव आता हूँ, कनेक्ट हो सकते हो। पर्सनली बात करनी है, WhatsApp नंबर दिख रहा है, इस पर आप मैसेज करके स्लॉट बुक कर सकते हो। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।